नवस्कार में होशुवानी बिहारी नियूस में आपका स्वागत है खबरों के और बढ़ने से पहले आप सभी को दिवाली की धेर साड़ी शुब कामना है अब खबरों के और बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर आज बनाई जा रहे हैं खुशियों और सौगात का त्योहार दिवाली अब मंदिर के बाहर विदेशियों के आगे हाथ नहीं फैलाएंगे बच्चे इश्रम पोर्चल से जुड़ेंगे सेवी का सहाई का आशा हुआ किसाद चोटी दिवाली पर विराज की आतिशी पारी की बदोलत जीता भारत दो नवंबर को शुरू हो रही अगनी वीर बहाली प्रिकडिया अब चली बढ़ते हैं विहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों के उविस्तार से आज मनाई जो रही है खुशियों और सौगात भरी तिवाली दिवाली ने शुरूत तौर भारत में मनाया जो आने वाला सबसे बड़ा हिंदू तिवाली का तिवाली चार दिनों के समारों हो से चिन्धित होता है जो हर घर को रोशन कर जाता है दिवाली जो अंधेरे पर रोशनी की विजय का परतीक है बुराय पर अच्छाय की जीत अग्यांता पर ग्यान और निराश्वा की उमीद है वहीं दिवाली को लेकर बाजार भी रोशन है रंग बे रंगे दिये सजावट के सामान से बाजार पूरी तरह गुलजार है लक्षमी करेश जी की तरह तरह की मुर्दिया भी बाजार में देखने को मिल रहे हैं वहीं आज पूजा की शुभ मुहर्ट की बात करें तो इस साल दिवाली 24 ओक्टबर 22 सोमवार को है दिवाली की शाम को मा लक्षमी औभगवान गरेश की विधिवत पूजा की जाती है लक्षमी पूजा मुहर्त शाम 6 बच कर 13 मिनट से रात 8 बच कर 16 मिनट तक रहेगा लक्षमी पूजन की कुल अब धी एक घंटा 23 मिनट की रहेगी बिहारी पहशान में आज हम बात करेंगे चित्रगुप्त की पूजादी के तुरंत बाद उन्होंने भारती इस सिनेमा संगीत की सेवा शुरू की और फिर तो वे एक के बाद एक फिल्मों के संगीत तयार करने लगे आपने अपनी किताबों में खूब पढ़ाओगा भूजबुरी की पहली फिल्म के बारे में गंगा मया तोहे पियरी चड़े वो इस फिल्म का संगीत चित्रगुप्त ने ही तयार किया था कबनेट सेक्रेटरियेट ने पंधर रृतियों के लिए जाड़ी किया नोटिफिकेशन नवंबर 2022 है विस्तरित जानकारी के लिए आप ओफिशल विबसाइट cabsec.gov.in पर जाकर चेक कर सकते हैं आमस दर्भंगा ग्रीन फिल्ड एक्सप्रेस वे निर्मान का यहां फस रहा पेज भारत मालपर योजना के तैद बनने वाली आमस दर्भंगा NH 119D जोकी राज्य के साथ जिलों से होकर गुजड़ेगे इस महतोकान शीवर योजना के तैद बनने वाली इस एक्सप्रेस वे के निर्मान में अभी वक्त लगेगा आपको बता दे कि इस एनरेज के बन जाने से उतर और दक्षिन बिहार के बीच संपर्क बढ़ेगी जिससे राज्यों में विकास के नए रास्ते खुलेंगे इस एक्सप्रेस वे का निर्मान चार पैकेज में करिव 199 किलोमेटर लंबाई में करिव 6927 करोर रुपे की लागत से होगी अब मंदिर के बाहर विदेशियों के आगे हाथ नहीं फैलाएंगे बच्चे बोध गया जैसे परियर्टे नस्थल पर अब विहारी बच्चे विदेशियों से भीक मांगते नहीं दिखेंगे अब यह बच्चे खुद अपने पैरों पर खड़े होंगे और आत्म निर्भर बनेंगे के आगे हाथ फैलाया करते थे इन में जादातर बच्चे वैसे हैं जो कि गाय भैस और बक्री चुडाने में भी अपना बच्चपन खपा रहे थे फिलाल 170 बच्चे सुब आच बच्चे से दो पर बाड़ा बचे तक स्कूल आते हैं और हिंदी अंग्रेजी कानित के साथ ही तिब्बती भासा की पढ़ाई करने में मन लगा रहे हैं तिब्बती मंदिर इस वज़ा से है बेहद खास तिब्बती मंदिर बिहार के बोध कया में इस्थित तिब्बती शास्त्रों और कई बोध पर्तिकों से अलंकरी तधार्म केंद्र है जो खुद में महतपूर्ण स्थान रखता है महाबोधी मंदिर के समीब इस मंदिर ने अपने कुछ विश्विस कारणों से अपनी अलग छबी बनाई है यहाँ एक 10 मीटर उचा धर्म चक्र है जिसे सुरहरे और लाल रंग में रंगा गया है लोगों की ऐसी आस्था है कि इस चक्र को बाएस सिदाय तीन बार घुमाने से उसके द्वारा किये गए सभी पापों से मुक्ती मिल जाती है तिबती मंदिर का माहौल का फिशान्थ है और यहाँ पर लोग साजना भी करते हैं यहां बहुत हो धर्म के लोगों के धार्म का स्थलो में से एक है क्योंकि यहां मैत्रे बुध की छवी है जिन्हें वहां के भिक्षु भगवान बुध के भविश्य का अफ्तार बताते हैं इश्रम पोचल से जुडेंगे सेवी का सहाई का आशा वोके साथ बिहार के असंगठेतु शेत्र में वैसे 3 करोर 49 लाग श्रमिक जिनका EPFO और ESIC में किसी तरह का योगदान नहीं है श्रम संसादर विभाग ने इनका निबंधन 21 दिसंबर तक इस श्रम पोचल पर काड़ा आने का लक्ष तै किया है इस लक्ष की मुताविक राजभार में कारेरत आशा, जेविका, सेविका, सहाईका, क्रिशी शेत्र स्रमिक एवं घरेलो कामगारों का भी निबंधन होना है इसको लेकर विभाग ने हर संबंधित विभाग एवं केंदर सरकार से इनका डेटा मांगा है ताकि इनका निबंधन करा कर इन्हें भी योजना से जोड़ा चा सके वहीं छट पूजा तक डेटा नहीं मिलने पर सभी ब्लॉक अस्तर पर अभ्यान चला इन्हें CSC लाया जाएगा जोहां इनका निबंधन होगा इन सभी निबंधन स्ट्रमिकों को दो लाग का दुरखटना विमा भी दिया जाएगा 29 आक्चुबर तक मुंबई रूट पर उडान भड़ेगी अतिरिक्त विमान तो हारी सीजन में बढ़ है यात्रियों के भीड को देखते हुए दरभंगा मुंबई के विच उडानों की संख्या बढ़ाई गई है इस रूट पर तीन विमानों की आवाजाही होने लगी है यह सुविद हाल 29 आक्चुबर तक बहाल रहेगी छट महापर पर यात्रियों के भारी दवा को देखते हुए विमानन कंपनी ने डीजी सीय से अतरिक्त विमानों के संचालन की अनुमती मांगी थी प्रस्ताव सुर्कृत किये जाने के बाद कंपनी ने इस रूट में अतरिक्त उरान प्रारम कर दी है 22, 23, 28 और 29 अक्चुबर को मुबाई रूट पर तीन दिन विमाननों का टिकट बुक हो रहा है तो नवंबर को शुरू हो रही अगनी वीर बहाली प्रकृडिया मुझफरपूर भरती बोट के द्वारा आयोचित की जा रही अगनी वीर की बहाली प्रकृडिया में कुल आठ जिलो के अभिरती शामिल होंगे जो कि आगामे 17 नवंबर से शुरू होने जा रहा है वहीं 2 नवंबर से 14 नवंबर तक गया आर्मी भरती बोट के बहाली प्रकृडिया मुझफरपूर के चकर मैदान में होनी है इसकी तैयारी भी जोर शोर से शुरू कर दी गई है या पूरी बहाली प्रकृडिया सिसी टीवी कैमले की निग्रानी में होगी एडमीट कार्ड को अंतिम रूप देने में भरती बोट जुट गई है जोर्नल भरती बोट से अनुमती मिलने के बाद इसे मुझफर पूर भरती बोट के अधीन सभी अभिहर्थियों को ऑक्टूबर के अंतिम और नवंबर के पहले सपता तक उनके इमेल और आविदन में 25 ऑक्टूबर 2020 को सुर्य ग्रहन लग रहा है या आनशी का सुर्य ग्रहन होगा 25 ऑक्टूबर को लगने जो रहा साल का पहला सुर्य ग्रहन यूरोप उत्तरबुर्वे अफ्रिका और पशी में इसी अके विविने हिस्सों में नज़र आएगा कुछ जगो पर इसे भारत मे भी देखा चौ सकेगा भारत में साल का दूसरा और आखरी सुर्य ग्रहन दिली, बैंगलोर, कुलकता, चुने, उजैन, वारा नसी और मत्रा में नज़र आएगा 25 ऑक्टूबर को ग्रहन के कारण इस बर दिपावली के ठीक अगले दिन को वर्धन पूजा नहीं मनाई जोतर लिंग यात्रा के लिए चुलाई जाएगी इस दिन से स्पेशल ट्रेन, अगर आप भी जोतर लिंग यात्रा पर जाने का प्लान कर रहे हैं तो यह ख़बर आपके लिए हो सकती है, इसके लिए IRCTC खास सुविधा देने जा रही है, बिहार के लोगों के लिए रिया जोतर लिंग यात्रा स्पेशल ट्रेन चुलाई जा रहे है, जो की 6 नवंबर से चलेगी, जोतर लिंग यात्रा स्पेशल ट्रेन, भारत दर्शन ट्रेन का कारे करमी 11 रात और 12 दिन का होगा, यात्रियों को महाकालेश्वर, उमकारेश्वर, सोमनाथ द्वार का, स्पेशल ट्रेन कोलकाता से खुल कर दुमका, भागलपूर, जमालपूर और पटना होते जाएगे, आयार सीटी सी के परियोटन प्रभारी संचीप कुमार ने बताया कि बुकिंग के लिए गांधी मैदान के बिसकोमाल इस्थिता आयार सीटी सी कारियाले से समपर्क किया सकता है, बुकिंग की सुविधा, ऑनलाइन और आयार सीटी सी के फूड प्लाजा पर भी उपलब है, पटना हाई कोच में भी उठने लगी जजो की न्यूकती की मांग, पटना हाई कोच में भी उठने लगी जजो की न्यूकती में कॉलेजियम सिस्टम पर सवाल, अब वकीलों ने भी जजो की न्यूकती में कॉलेजियम सिस्टम में बदलाओ की वकालत की है, पटना हाई कोच के वरिये अधिवक्ता, योगेश शुचंदर वर्मा ने कहा कि यदि जजो की न्यूकती में कारेपाली का हास्तल शेप करेगी, तो कई परकार्गी तरूटियां हो हो सकती है, उन्होंने कहा कि जजो की बहाली में एक नई निस्पक्ष और पार्दर्शी प्रकिरिया अपना है जाने के आवश रकता है, उन्होंने कहा कि अनुभव और योगिता के आधार पर अन्य भारती सेवाओं की तरह इसमें भी अखिल भारती अस्तर पर परिक्षा पायव जित कर इनकी बहाली हो सकती है, दिवाली की खुशी में बारिश डाल सकती है खलल, बिहार का मौसम तेजी से बदल रहा है, पहारों में बड़ वारी हो रही है और इसका आसर बिहार के विवेने मैदानी इलाकों में देखने को मिल रहा है, बारिश के चौलते, कई जगहों पर ठंड की आहट होने लगी है दुरगापूजा के बाद अब राज्जु में हर ओर दिवाली की धूम है दिपावली के बाद लोकास्था का महापर भी छटकाय वजन भी होना है ऐसे में एक बार बारिश फिर से आपके तिवहारी मज़े को खराब कर सकती है मौसम विवा की माने तो दिवाली यानि आज और काली पूजा के दोरान राज्जु में कई जगहों पर बारिश फिर दिवाली के मज़े में खलल डाल सकती है कहा जा रहा है कि 2 ओक्टूबर और 24 ओक्टूबर तक डीप डिप्रेशन और चक्रवाती तुफान में बदल जाएगा 25 ओक्टूबर तक की यह पश्चिम बंगाल पांगलादेश तर्टिस से चक्रा सकता है जिसका प्रभाव बंगाल जारकन और बिहार के विवने इलागों में देखने को मिल सकता है धंतेरस के दिन श्रासुत को मिला इस्रो की तरब से खुशिया सीवान के रामदेव नगर निवासे श्रासुत श्रीजन को उनकी अथक परिश्रम का फल धंतेरस के दिन मिला जग उनके पास इस्रो के साइंटिस्ट का जॉइनिंग लेटर आया इंडियन इंस्टिटीट औफ साइंस एंड टेकनोलोजी से बीटे करने के बाद से शासुत को यहमेद जगी थी कि वह इश्रो के रिसर्च टीम का हिस्ता होंगे और वही हुआ धंतेरस के शुब मौके पर शासुत को इश्रो की तरप से जॉइनिंग लेटर मिला जिसके बाद घर में दुगनी खुशियों के दीब चलूठ है शासुत स्रीजन ने अपनी पढ़ाई क्लास से एक से आठ तक डिएवी शुताबदी पब्लिक स्कूल कंधवारस सीवान से की है वही नौवी से बाढवी तक डिएवी पब्लिक स्कूल कैंट रोड खकॉल से की है जग्दानसी के पटना आने का नहीं बन रहा से योग राज़त के परदेश उध्यक्ष जग्दानसी की पाची के परदेश कार्याले और पाची से अब भी दूरी बनी हुई है उनके जुटी खत्म ही नहीं हो पा रही है अब माह भर होने को है पाची दफ्तर पहुंचने का सियोग नहीं बन रहा है इस मुद्धे पर पाची के वड़े चुनिताओं ने चुपी साथी हुए पाची दफ्तर नियमित रूप से आने वाले नेताओं की उमीद थी पाची दफ्तर जरूर आएंगे इसके पीछे यह कहा चारा था कि दिपावली के पहले पाची दफ्तर में काम करने वाले कर्मियों को उनकी पगार का भुगदान होना था पर जगदादन के आने की उमीद खन्ब होने के बाद पाची के पदाधिकारी ने उनसे फोन पर अनुमती लेकर दफ्तर के कर्मियों को दिपावली से पहले भुगदान की विवस्था की दिपावली के पूर्व संध्यापर राजपाल और सीएम ने देशवासियों को दिबाधाई आज दिपावली का पावं दिन है और बीतिन दिपावली के पूर्व संध्यापर मुखिवंत्र नितीश envelope कमार और राजपाल फागों चौहां ने समस्त देशवासियों को दिपावली की बधाई दी, राजपाल फागो चोहान ने कहा कि दीपो का यह त्योहार बुराई पर अच्छाई, अंधिकार पर प्रकाश, अज्ञान पर ग्यान की विज़र का प्रतीक है, यह स्वचुता और प्रकाश का पर्व है, वही मुख्यमंत प्रदेशवासियों से हवाहन किया कि विप्रकाश पर्व दिवाली को पारस पर 108 सद्भाव और उलास के साथ मनाए, छोटी दिवाली पर विराट की आतुशी पारी की बदौलत जीता भारत, भारती क्रिकेट फैंस को जिस दिन का इंतिजार था, वो दिन, भीते दिन रव पर दी, साथ विस फोटक बलेवास विराट कोली के शांदार बलेवाजी के वज़ो से भारती क्रिकेट फैंस को अपना विराट में वापस मिल गया, टी-ट्वेंटी वर्ल्ट कप के रोमांचक मुकाबला में भारत ने पाकस्तान को चार विकेट से हडाय, कोली ने सिर्फ 53 गेंदों में नाबाद बेरासी रनों की बड़ी पाड़ी खेली, पाकस्तान ने पहले बैटिंग करते हुए बीस ओफरों में आठ विकेट पर 169 रन ही बनाया थे, इसके जवाब में भारत ने अंतिम गेंद पर लक्ष का पीछा करते हुए जीत हासिल की, यह मैच बहत भ भाव विभोर कर देने वाला रहा, बंधक बनाये गए श्रेकपूरा के 11 किशोर पहुचे घर, 11 किशोर के बंधक मामले को लेकर श्रेकपूरा जुलापरशासन के द्वारा उन्हें मुक्त करा लिया गया, बीते दिन सभी 11 मजदोरों को श्रेकपूरा लाया गया, इस मामल वालों से मुटी रकम की मांग की गई, इसके बाद इस मामले के बारे में श्रेकपूरा परशासन के द्वारा जम्मू कश्मीर के जुला अस्थानी परशासन को जानकारी दी गई, और फिर उनकी मदद से उन सभी किशोरों को मुक्त कराया गया, बीते दिन सभी 11 किशोर ज परशार परसार में जुटी हुई है, एक समय था जब ललनसी और मुकामा के पुर्विधायक अनन सीं के बीच की दुश्मनी को भिहार के लोग भूले नहीं होंगे, मगर राजवनीती ने दोनों को साथ आने के लिए मजबूर कर दिया, यही नहीं, अब ललनसी अनन सीं की पतनी नीलम देवी के लिए परचार परसार भी करेंगे, जदियूराश्ट यदेश लगनसी मुकामा सीट से पृत्याश्री अनन सीं के पतनी नीलम देवी के लिए जुन्त जनार्दन से आगे बोट के लिए जोली फैलाएंगे, वहां बिज़ेपी की सोनम देवी उन्हें कड़ा ठकर दे रही है। पीसी का कार्यक्रम में केंद्री उर्चा मंत्री पहुँचे थे, आरकेसी की आरा के सांसद भी हैं, उन्होंने 29,40,000 रुपे की लागत से बने हाई मास्क लाइट का उत्खाटन करने आरा पहुँचे थे। की प्रशासनी कलापरवाही के कारण राज में 7,000 से जादा मरीजों के साथ डेंगू कर रिकॉर्ट चूटा है, इनमें से 4 मरीजों दम तोड़ चुके हैं, दर्जन भरजुले डेंगू की चपेट में हैं, मोदी ने कहा कि डेंगू मरीजों को भगवान भरो से छोड़ कर नितिश कमार पी-म बनने के सपने के पीछे भाग रहें और तेजस्वी यादब भ्रस्टाचार से जुड़े मुकदमों में जमानत बचाने की लगे दोगे हैं मुख्यमंतरी ने कहा कि अरंगाबाद में हुई इस हादसे से वह काफी मरमाहत हुए हैं सीम ने मिर्दको के आश्रीतों को अविलम 4-4 लाख रूपे की अनुगरह राश्य उपलब्त करानी का जुला परश्रासन को नर्देश किया है भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्स वैग्यानिक क्रिष्णा स्वामी कस्तूरी रंगन का जन 940 में हुआ सो तंता से नानियो और राजुनीतिकर रफी एहमत की द्वाई का निधन निधन 114 में हुआ महारत की पुरसिद उर्दूसा हित्यकार स्मध चुंगताई का निधन 1191 में हुआ सयोगत राज्ट्र के प्रतम महासचीव के जुनाओं तक काड़ेवाहक महासचीव ग्लेडविन जेब का निधन 1196 में हुआ भारती राज्ट्र कॉंग्रेस के राज़रित्तिकों में से एक सिताराम केष्री का निधन 12.00 में हुआ भारत के एक महान गांधिवादी विच्वार के धिहासकार एवं दार्शनिक धर्मपाल का निधन 12.006 में हुआ भाद सरकार नहीं है सन 2005 में कला के श्रीत्र में पद्म भुशन से समाने दिमुनार डे का निधन 12.13 में हुआ पर सिदे चुम्री गाय का गिरिजा देवी का निधन 12.17 में हुआ वारल खबर में आज बात होगी फ्री में मिलने वाली वाइफाई के बारे में सोशल मेरिया पर कई तरह की सुशनाय वारल होती है लेकिन सबी सच हो ये ज़रूरी नहीं है इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे उपयोग करताओं को मुफ्त इंटरनेट परदान करने के बारे में दरसल PIV ने अपने एक ट्वीट में कहा है कि एक WhatsApp मैसेज में दावा किया ज़रा है कि भारत सरकार तीन महिने के लिए 100 मिलियन उपयोग करताओं को मुफ्त इंटरनेट परदान कर रही है PIV ने आगे लिखा कि यह दावा फरजी है भारत सरकार दोरा ऐसी कोई गुशना नहीं की गई है ऐसे चिपा सकते हैं इंस्टाग्राम पर अपने लाइक्स और व्यूज कुछ महिने पहले इंस्टाग्राम की और से नया विकल्प रोल आउट किया गया है जो उन्हें पोस्ट पर लाइक्स की संख्या चुपाने का विकल्प देता है इसी तरह यूजर्स किसी वीडियो पर आने वाले व्यूज भी चुपा सकते हैं इस बदलाओं के साथ अने यूजर्स का फोकस पोस्ट या वीडियो पर होता है ना कि लाइक्स की संख्या पर हम आपको सेटिंग्स के प्राइवेसी सेक्शन में जाना होगा और पोस्ट पर टैब करना होगा यहीं आपको hide, like and view counts विकल्प मिलेगा इस पर टैब करने के बाद आप चुन पाएंगे कि आने वोस्ट पर व्यूज या लाइक्स देखना चाहते हैं या नहीं बेते दिन हमारे दोर पुछे गया सवाल का आप लोगों में से सवाल है कि बीते दिन खेले गए भारत वणाम पाकिस्तान T20 वर्ल्ट कप में आपको किस खिलाड़ी का प्रदोर्शन सबसे बहतर लगा अपना जवाब में कमेंट सेक्शन में लिकर जरूर बताएं आज के लिए बस इतना है धन्यवाद